नमस्कार जी।
सत साहब सर जी।
जी आपका क्या नाम है?
जी लता।
आप कहाँ से आए हैं?
किशन नगर गामड़ी कुलछत्तर से।
संत रामपाल जी महाराज जी से आपने नाम दीक्षा कब ली?
2012 में।
सदगुरु रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा लेने से पहले आप क्या भक्ति साधना करते थे?
सर जी मैं क्या कहते छोटे से पे ही छोटी सी थी जब से मैं शिव जी की ज़्यादा वो भक्ति करती थी और शादी के बाद भगत जी भी शिव जी की ज़्यादा भक्ति करते थे।
आपने बताया कि आप बचपन से ही भगवान शिव की भक्ति करते आए हैं, तो ये भक्ति साधना करने से आपको क्या लाभ प्राप्त हुए?
भगत जी लाभ तो अब संत रामपाल जी महाराज के चरणों में आए जब पता लगा है, पहले तो कोई पता नहीं था क्या लाभ होता है क्या कुछ होता है, ऐसा कुछ नहीं पता था भगत जी हमें सर जी। और क्या कहते हैं अब संत रामपाल जी महाराज के चरणों में आए हैं जब लाभ का पता लगा है भी ये लाभ मिलते हैं परमात्मा के चरणों में आने से।
संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको क्या लाभ प्राप्त हुए?
सर जी पहले तो लाभ मेरे को ये मिला कि मैं भी बहुत दुखी रहती थी अपने शरीर से, यानी शादी के बाद मेरी इतनी स्थिति खराब हो गई थी, मैं बहुत ज़्यादा मेरे पेट में दर्द रहता था बहुत ज़्यादा। ये शादी से दो दिन पहले आई थी मैं ब्याह के अपने ससुराल में, तो मेरे ससुर सास ससुर मेरे को हॉस्पिटल ले गए, तो मेरे पेट में दर्द था बहुत ज़्यादा, मेरे पेट का दर्द नहीं बंद होता था भगत जी। फिर उसके बाद क्या कहते हैं फिर पापा ने मेरा अल्ट्रासाउंड कराया तो उनने डॉक्टर ने बोल दिया भी इसके ना पेट में पथरी है गुर्दे में। फिर उसके बाद क्या कहते हैं फिर मेरा ऑपरेशन कराया, बहुत ज़्यादा दर्द होने लग गया मेरे पेट में, मैं बहुत परेशान हो गई। डॉक्टर से दोनों टाइम टीके लगवा के लाते थे मेरे को भी, इसे कैसे भी आराम पड़े, पर मेरे को कोई भी लाभ नहीं मिला। मेरे इतना दर्द होता था बहुत ज़्यादा। फिर आखिर में फिर मेरे पापा ने कहा, मेरे ससुर ने, भाई इस बहू का ना फिर ऑपरेशन कराना पड़ेगा, ये बहुत ज़्यादा परेशान रहने लग गई। आठ दस दिन हो गए भगत जी मेरे को दर्द होते हुए। उसके बाद फिर क्या कहते हैं मेरा ऑपरेशन करवा दिया। फिर दो साल बाद क्या कहते हैं फिर मैम क्या कहते हैं बंदी छोड़ के चरणों में गए। एक भगत जी हमारे वहाँ पर, पतिदेव को एक किताब दी थी पढ़ने के लिए, गीता का ज्ञान। तो हमारे भग पतिदेव ने मेरे ने वो पढ़ी। पहले तो हमने कोई गुरु नहीं बना रखा था, मैंने भगत जी हमारे मेरे पतिदेव ने गुरु बना रखे थे, लेकिन मैंने कोई गुरु नहीं बनाया। मैंने बनाए तो सिर्फ संत रामपाल जी महाराज जी गुरु बनाए हैं, और यानी इससे अलावा धरती पे मैंने कभी कोई गुरु नहीं बनाया। एक बार ना एक और लाभ बताना चाहती हूँ सर जी मैं, जैसे ना टीवी पे, यानी मेरे शादी से पहले टीवी पे ना बारह बजे करीब ना इस गुरु जी का सत्संग आता था संत रामपाल जी महाराज का। मैं अपने मन में ये सोच रही थी भी ये संत कैसा है, ना इसके ना दाढ़ी है ना मूछ है, ये कैसा संत है, कैसा सत्संग करता है, समझ में नहीं आती थी।
उसके बाद में मन की फिर मेरे मन में ऐसी प्रेरणा उठी, तो उसके बाद मैंने सोचा ये तो कोई ना कोई ऐसा SANT है, ये इसके चरणों में तो जाना ही चाहिए। पहली बार हम ASHRAM में गए तो वहाँ पर सारे लाभ बताए हमें भी, ऐसे ऐसे क्या कहते हैं नियम बताए। उसके बाद में फिर हमने नामदान लिया। शादी के बाद में फिर भग, वो मेरे पति देव थे, बारह साल तक हरिद्वार जाते थे, हर साल जाते थे कावड़ लेने के लिए, बारह साल तक गए थे। इतनी वो भक्ति करते थे भोलेनाथ की बहुत ज़्यादा, एक एक घंटा हम दोनों पति पत्नी सारे देवी देवताओं की व्रत भी करते थे, मंगलवार का भी रखते थे, शुक्रवार का भी रखते थे, इसलिए रहते थे भाई क्या कहते हैं हमें भाई सुख मिले। लेकिन सर जी हमें कोई सुख नहीं मिला। जब से संत रामपाल जी महाराज के चरणों में आए तब हमें पता लगा है भाई क्या सुख है, भाई परमात्मा की दया इतनी है बंदी छोड़ की। तो छोटा सा लड़का मेरा, यानी जब से वो पैदा हुआ था, जब से मैं उसका इलाज करवा रही थी, डॉक्टर ने कई इतना रोग हो गया था, उसके पीलिया हो गया था, पता नहीं क्या क्या रोग हो गया था उस बच्चे के शरीर में। आखिर में डॉक्टर ने जवाब दे दिया, नुका ये बच्चा अब ख़त्म है, ये नहीं बच सकता। मैं हॉस्पिटल से बाहर निकली, मैं कहने लगी, मैं कहा भगत जी अब अपना बच्चा तो डॉक्टर जवाब दे रहे हैं, वे कह रहे हैं ये बचेगा नहीं। फिर मैं मगर भगत जी अब क्या करेंगे? तो मेरे पतिदेव बोले, नुका तू रो मत, अपना बच्चा ठीक हो जाएगा। फिर हम अच्छे से डॉक्टर की दुकान पे गए, फिर उस भगत उस डॉक्टर ने बोला, नुका बेटी तू रो मत, तेरा बच्चा ना ठीक हो जाएगा। इतना दुख था मेरे बच्चे को भगत जी, बहुत ज़्यादा दुख था। जब से संत रामपाल जी महाराज के चरणों में आए हैं ना, मेरा बच्चा बिल्कुल ठीक है। मैं उसे याद नहीं रहा, मैं लेके आती आपके पास। उसके बाथरूम में ना वो हो गई थी, पीप हो गई थी भगत जी, पीलिया हो गया था, पता नहीं क्या क्या रोग हो गया था। इतना दुख था, पर परमात्मा के चरणों में आके मेरा बच्चा ठीक है, अब मैं भी ठीक हूँ और मेरा बच्चा भी ठीक है। मेरे ना कान में क्या कहते हैं सुराख हो गई थी, तो डॉक्टर ने यानी नाम लेने से बाद में मेरे कान में सुराख हुई थी पर्दे में, तो डॉक्टर ने ना मेरा ऑपरेशन बोल दिया था, नुका इसके पर्दे पड़ेगा कान में नवा, नुका इसका ऑपरेशन होएगा। और हमारे मेरे पति देव है ना, वो ऑपरेशन कराने के लिए तैयार हो गए थे, कहने लगे चल तेरा ऑपरेशन करा देते हैं, कान का पर्दा डलवा देते हैं। मैंने कि नहीं, मैंने घर आके वो तो तैयार हो गए थे, कह रहे तेरा शुक्रवार को तेरा ना कान का पर्दा डलवा देंगे। मैंने कि नहीं मैं नहीं जाऊंगी, मैं ना वहाँ जाऊंगी बरवाला ASHRAM में, मगर सबसे बड़े डॉक्टर तो अपने बरवाला में बैठे हुए हैं। तो मैं वहाँ गई, मैंने गुरुजी से अरदास लगाई, मैं कहा संत रामपाल जी महाराज कि मेरे ना कान में सुराख हो गया और डॉक्टर ने ना मेरे को ऑपरेशन बोल दिया है, पर्दा डलेगा नवा। परमात्मा बोले उनका बेटा नहीं, उनका क्या कहते हैं आप ना पर्दा नहीं डलवा, उनको बेटा उनको परमात्मा दया करेंगे। गुरुजी ने मेरे सिर पे हाथ रखा और मेरे को सुनाई नहीं देता था सर जी कान कान से एक से। तो फिर गुरुजी ने मेरे सिर पे हाथ रखा और गुरुजी ने कहा परमात्मा दया करेंगे संत रामपाल जी महाराज ने। फिर उसके बाद में मेरे को सुना, उसी टाइम मेरे को सुनने लग गया कान से। मैंने इतनी गुरुजी को इतना दंडवत करा, परमात्मा को बंदी छोड़ को, मैं कहा परमात्मा आप तो सबका दुख हरते हैं तो मेरा भी हरेंगे ज़रूर। तो परमात्मा ने मेरे कान में उसी टाइम से सुनाई देने लग गया। ASHRAM में मैं गई हुई थी, satsang नहीं था भगत वो सर जी ASHRAM में खुले दर्शनों में गए हुए थे हम। जब से संत रामपाल जी महाराज के चरणों में आए हैं, जब से मेरा बेटा भी ठीक रहने लग गया, मैं भी ठीक रहने लग गई। और क्या कहते हैं, जब मैं एक और लाभ बताना चाहती हूँ भगत सर जी, मैं जैसे मैं हम ना न्यारे हुए थे ना भगत जी घर से, तो मेरे पास कुछ भी चीज़ नहीं थी, ऐसा कुछ भी नहीं था। परमात्मा के चरणों में जब से लगे बंदी छोड़ के, परमात्मा ने इतनी दया कर रखी है, मालिक ने बंदी छोड़ने सारी चीज़ है इस टाइम पे मेरे पास, सारी चीज़, मोटरसाइकिल, छोटे छोटे लाभ क्या है सुनाऊँ भगत जी, बहुत ज़्यादा है सर जी मेरे, हमारे पास बहुत ज़्यादा बंदी छोड़ की दया से।
जो श्रद्धालु आपको देख रहे हैं, आप उन्हें क्या संदेश देना चाहेंगे?
मैं संदेश तो क्या दूंगी, और मैं ये, मेरे तो हाथ जोड़ के ये विनती है सर जी भी जैसे मेरे को लाभ मिले हैं ऐसे सबको लाभ मिलेंगे। संत रामपाल जी महाराज के चरणों में आए और अपना कल्याण कराएं।
संत रामपाल जी महाराज जी से कैसे नाम दीक्षा ले सकते हैं?
CHANNEL पे satsang आता है संत रामपाल जी महाराज का, उसके नीचे नीचे पट्टी चलती है, उस पर नंबर चलते हैं, उस नंबर से फ़ोन करें और संत रामपाल जी महाराज का satsang सुने और नाम दीक्षा ले। और हर जगह गुरु जी के संत रामपाल जी महाराज के जगह जगह नामदान सेंटर खुले हुए हैं, वहाँ जाके नाम दीक्षा ले और अपना कल्याण कराएं।
बहुत बहुत धन्यवाद जी।
साहेब भगत जी।